माने जब तक जिएँगे जब तक मंत्री में रहेंगे उनको लिए आयु सीमा में कोई अथी नहीं हो, होना चाहिए कि इनको भी बंधन होना चाहिए कि इतना बरस के बाद इलेक्शन नहीं लड़ सकते।
सब लोग आत्मदाह कर
सब लोग करने के लिए तैयार है। नालंदा जिला का अड़तीस जिला मिलकर करेंगे।
वाह।
आज तेजस्वी भैया से बात हुई थी हमारी नौ जनवरी को भाकपा माले के विधायक के माध्यम से। उसमें
डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन यानी कि DDT छिड़काव वाले सभी कर्मचारी यहाँ पर मौजूद हैं जो कि अपने मांग को लेकर आए दिन देखे जा रहे थे। गर्दनी बाग के इस धरना स्थल पर दो दिन चार दिन में आ रहे थे। इस सत्र के दौरान इन्हें क्या कुछ सफलता मिली है, सरकार कितनी राजी हुई है इनके मुद्दों पे, यह हम जानने की प्रयास करते हैं। बिहार राज्य DDT छिड़काव के प्रदेश अध्यक्ष हैं राजेश कुमार रजक जी, आप लोगों की क्या कुछ मांग है, सरकार कितनी राजी हुई है?
हम लोग का मैटर है भैया कि 1980 से DDT कालाजार बीमारी का छिड़काव करते आए हैं। इस कंडिका में 40 वर्ष से हम लोग कार्य कर रहे हैं। आज भी सरकार काम करा रही है, पैसा दे रही है। मामला है कि पटना उच्च न्यायालय द्वारा 2015 में वरीयता सूची पैनल जिला स्तर पर किया जा चुका है। उसके बाद आरक्षण रोस्टर की प्रक्रिया की गई छः साल। 2021 के दिसंबर से हमारी बैठक हुई समायोजन और नियुक्ति से संबंधित। एक साल बैठक किया गया 21 से 22 तक। सात बैठक हुई। इस बैठक में स्पष्टीकरण बहाली हम लोग का नहीं किया गया। अंतिम में जिला पदाधिकारी कह दिया गया कि समान प्रशासन विभाग के कंजिका से आप लोग की बहाली होगी और हमारे मामले को सिविल सर्जन कार्यालय वापस कर दिया गया। ऐसे कंजिका में हम लोग भाकपा माले के विधायक महबूब आलम और सदैव जी से और आरजेडी में श्याम रजक और जगदानंद बाबू से हम लोग अपनी वार्ता को रखे। उसमें माननीय तेजस्वी यादव से हम लोग की बातचीत हुई तो आश्वासन नहीं मिला कि आप लोग तीन महीने का समय दीजिए, हम लोग विभागीय इसका कैबिनेट पास करेंगे और उसके बाद आपकी बहाली होगी, मगर ऐसा अभी तक कोई पैटर्न हम लोग को नहीं दिख रहा है।
आप भी जानते होंगे कि बिहार जो है आश्वासनों का प्रदेश बनकर रह चुका है। आश्वासन पर आश्वासन मिलता है लेकिन सफलता नहीं मिलती है। वह किसी भी विभाग से हो, सफलता आए दिन देखा जा रहा है कि सभी को गर्दनी बाग इस धरना स्थल पर मजबूरन आना ही पड़ता है। तो आपको कितना कब तक उम्मीद रहेगा और कब तक आशा का किरण लेके ऐसे ही बैठे रहेंगे?
जैसे हमें आज तेजस्वी भैया से बात हुई थी हमारी नौ जनवरी को भाकपा माले के विधायक के माध्यम से, उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया था कि मार्च से अप्रैल आप लोग रुक जाइए, आपका काम करेंगे। मगर पैटर्न यहाँ आ रहा है कि विधानसभा असेंबली हम लोग की की गई, उसमें विभागीय हम लोग का मामला आया कि मार्गदर्शन दीजिए प्रधान सचिव तेजस्वी यादव से, स्वास्थ्य मंत्री से, मगर अंतिम में कल पेपर में इश्तेहार दे रहा है समान प्रशासन विभाग कि इसमें समान प्रशासन विभाग के माध्यम से आपको अष्टम वाले को लिया जाएगा परीक्षा दे के, नौवा वाले को, मैट्रिक वाले को, तो हम समान प्रशासन विभाग के कंजिका से हमारी कर्मचारी की क्षति की पूर्ति हो जाएगी। हम लोग इस विभाग के समान प्रशासन विभाग के आलोक में हम लोग नहीं आते हैं। हम लोग का एक ही मांग है कि तेजस्वी यादव हमारे बिहार के डिप्टी सीएम हैं और माननीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो विभागीय मार्गदर्शन जो जिला के डीएम मांग रहे हैं, विभागीय मार्गदर्शन दे दिया जाए, हमारी बिहार की कल्याण हो जाएगा DDT chhidkav karmchari का। सिर्फ विभागीय मार्गदर्शन की बात है, इसमें कोई और मैटर हम लोग का नहीं है।
तो राज्य को, समाज को, गांव को एक स्वास्थ्य बनाने का काम यानी कि DDT छिड़काव करने का काम करते हैं सभी कर्मचारी, और कहीं ना कहीं इनका जो जॉब है, samayojan की बात है, वही अस्वस्थ हो चुका है सरकार के इस रवैया से। तो हम जानने की प्रयास करते हैं और भी लोगों से कि कब तक आशा रखेंगे और इनको का सफलता मिलेगी या फिर ऐसे ही आके बैठना पड़ेगा।
लोग अगर दो से तीन माह के बीच में अगर सफलता नहीं मिलती है स्वास्थ्य मंत्री का आश्वासन के आधार पर, तो हम लोग यहाँ पर गर्दनी बाग में सब ड्यूटी कर्मचारी काम को बहिष्कार करेंगे और अंतिम में हम लोग सभी कर्मचारी आत्मदाह करने का भी कार्य करेंगे।
आत्मदाह कर लेंगे
जी, गया जिला ड्यूटी सरकार कर्मचारी।
तो बताइए, लोग मजबूर होके आत्मदाह करने पर, आत्मदाह करने जैसी बातें कह रहे हैं और पता नहीं सरकार यह सुनने को बात क्यों नहीं राजी होती है, कान, सरकार की कान तक जू नहीं रेंगती है। युवाओं का प्रदेश है, युवा यहाँ पर उप मुख्यमंत्री हैं, साथ में स्वास्थ्य मंत्री हैं और स्वास्थ्य विभाग से यह रिलेटेड मुद्दा है। तो क्या लगता है कि आप ऐसे ही उम्मीद बनाए रखेंगे? सरकार जो है ऐसे ही आपको आश्वासन देगी, आश्वासन पे टिके रहेंगे?
नहीं, ठीक है, कह रहे हैं हमको दो महीना के टाइम दिया गया, दो महीने के बाद तो भैया बोले, गया वाला बोले कि हम आत्मदाह तक करने के तैयार हैं।
सब लोग आत्मदाह कर
सब लोग करने के लिए तैयार हैं। नालंदा जिला के तो अड़तीस जिला मिलके करेंगे।
वाह, तो देखिए यह जो एकता है, कहीं ना कहीं यह जो मजबूती है, यह सरकार समझ रही हो कि भले ही यह अपने मजबूरी के लिए कर रहे होंगे, या जो छिड़काव करते होंगे दो रुपए कमाने के लिए कर रहे होंगे, मजबूरी में कर रहे होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं यह बात से आत्मदाह करने की बात कह रहे हैं और मजबूती के साथ कह रहे हैं, अड़तीसों जिला के सभी कर्मचारी कह रहे हैं। और सरकार को इस पर संज्ञान लेने की आवश्यकता है और लेना चाहिए, क्योंकि सत्र के दौरान सरकार वादे करती है, आश्वासन देती है उससे पहले, लेकिन सरकार सुनने को राजी नहीं होती है। ये जो उम्र है आपका, इस उम्र में ही चिड़चिड़ाती धूप में आप आके बैठे हुए हैं गर्दनी बाग में और इस धूप को सहन कर पा रहे हैं, साथ में आप अपने पेट की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो कब तक ऐसे टिकेंगे?
ऐसे टिकेंगे। अब तो तीन साल तीन साल में भी प्रवेश कर गया है, साठ बरस अब बीतेगा, तीन साल में साठ बरस बाकी है। तो यही हमको लगता है कि तेजस्वी साहब अगर कल अगर दो दिन के अंदर में अगर विभागीय मार्गदर्शित कर देते हैं विभाग को, तो समझिए कि एक महीना के अंदर में हमको बहाली होकर के सब प्रक्रिया हो जाएगा। आ ये चयन समिति या फलना समिति का गठन कर करके हम लोग को उलझा करके रख दिए हैं, तो एगो भी पास नहीं करेगा। काहे कि सब बुजुर्ग हो चुका है, पढ़ाई छोड़ला कितना बरस हो गया, तो अब परीक्षा क्या दे सकता है। तो ये सब नखरा तिल्ला करने से सरकार को नहीं चलेंगे। और ये सीधा सीधी हम लोग के मार्गदर्शित को मार्गदर्शित करें विभाग को कि हम लोग के एक महीना के अंदर में सब प्रक्रिया हो करके बहाली हो जाए। यही हम
क्या लगता है ये जो ये जो चयन का प्रक्रिया है, यहाँ आने से आप लोग सक्षम हैं?
हम हम लोगों के कि उन्नीस सौ इक्यानवे में ही ये हो गया है, यानी नियुक्ति चयन हो गया है काम करने के लिए तो फिर हम लोग की, की तो समायोजन की मांग है। हम लोग चालीस बरस पैंतीस बरस से कार्य करते हुए आ रहे हैं और हम लोगों की चयन बिहार सरकार की पत्रनांक संख्या तीन तीन सौ इकसठ दिनांक तेईस बारह उन्नीस सौ इक्यानवे के लेटर के अनुसार हुआ है पूरे बिहार भर में। तो उसके अनुसार हम लोग कार्य पर लगे हैं। नौकरी के आस में कि आज समायोजन होगा, कल समायोजन होगा, हम लोग का जीवन इसी में बीत गया। आज हम लोग का पचास पचपन बरस का उम्र होने जा रहा है, आज हम लोग परीक्षा देने जाएंगे। हम लोग के मैट्रिक किए हुए हम छियासी में किए हैं। मैं सारण जिला से आता हूँ, सुरेश कुमार नाम है मेरा।
तो यह जो उम्र है कहीं ना कहीं पचास, पचपन, साठ की उम्र वाले लोग हैं और ये सभी जो हैं जिस समय या इनकी बहाली हुई थी उस समय कोई भी इस तरह का प्रक्रिया नहीं था, लेकिन अब जो है वर्तमान में किसी न किसी तरह से इनको गुमराह करने के चक्कर में सरकार ऐसी ऐसी नियमावली निकाल रही है जिससे कि यह लोग अपने मांग को लेकर कहीं ना कहीं चूक जाए। लेकिन यह लोग जो हैं इससे नाराज़गी प्रस्तुत कर रहे हैं कि नहीं, हम जैसे भी हो हम इस न्याय को अपने ऊपर लेके रहेंगे और सरकार न्याय देने में सक्षम होगी कि नहीं, यह देखने वाली बात है। सरकार को और कुछ संकेत देना है?
हाँ, यही कहना है कि सभी मंत्री लोग जनता दरबार लगाते हैं तो उसको में अपना अपना विभाग को मैटर देखते हैं। आए चार विभाग लेकर करके अपना रहते हैं, कभी जनता दरबार में नहीं बैठते हैं।
कौन?
ये तेजस्वी साहब और ये तो ये माने ई इनको हम लोग मिल कहाँ पर भेंट करेंगे कि इनको से बात होगा, तो बात होना तो असंभव है। आ ये जनता दरबार लगावेंगे तो सभी लोग लगाते हैं, उसी तरह से ये भी अपना राष्ट्रीय जनता दल कार्यालय में और लोग लगाते हैं तो उसी तरह से ये भी लगाएंगे, तब ना इन लोग इन लोग के पास में हम लोग भी जाकर अपना फरियाद कहेंगे कि माने हम लोग के ये ये डिमांड है।
समय है।
तो वोट मांगने के लिए समय उनको है और जनता के लिए का, अथी, काम नहीं है तो माने गठबंधन करने से क्या फायदा होगा? नेता लोग रोड पर घूमेगा और जनता लोग अपना थाली पीटेगा, जन्ने मन होगा जन्ने जाएगा।
अभी जो आप बात कहें कि 50, 55, 60 वर्ष हो चुका है और अब नया नया प्रक्रिया आ रहा है, नया नया नियमावली नियमावली आ रहा है समायोजन के लिए, तो ये तो प्लेट देकर भोजन देकर और थाली खींचने वाली बात हो गई ना।
तो थाली खींचने वाले बात हो गई तो आ, तो ये लोग हम लोग जनता अथी कर्मचारी के लिए नया नया नियम और सर्कुलर बनता है, और मंत्री लोग के लिए नियम और कानून और सर्कुलर नहीं बनता है। वो लोग के खाली वेतन बढ़ोतरी के लिए और माने जब तक जिएंगे, जब तक मंत्री में रहेंगे, उनको लिए आयु सीमा में कोई अथी नहीं हो होना चाहिए।
पेंशन लेते रहेंगे।
कि इनको भी बंधन होना चाहिए कि इतना बरस के बाद इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं।
अरे वो तो सरकार है, कार पर चढ़ने वाली सरकार,
कार पर चढ़ने वाली सरकार है तो जनते के ऊपर ना है। अगर जनता नहीं जिता के भेजेगा तो तुम मोटरसाइकिलो दुर्लभ हो जाएगा।
मोटरसाइकिल दुर्लभ कर देंगे।
हाँ तो मोटरसाइकिलो दुर्लभ हो जाएगा।
करते हुए हम लोग का ऐसे जीने का सहारा दे और ज़िंदगी जीने की राह बताए। अन्यथा हम लोग जनता है, जनता जनार्दन बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे सरकार को सिंहासन में बैठाते हैं, सिंहासन उन्हीं को मिलता है जिनका सर ऊपर होता है। उस व्यक्ति को सिंहासन नहीं मिलता जिसका सर नीचे होता है। हम लोग तो सिंहासन से नीचे हैं, हम लोग सिंहासन दिए हुए हैं। उसी तरह सरकार से भी आदेश है जो सरकार हम लोग को भी सिंहासन दे और हम लोगों को भी जगह दे, रोजी रोटी कमाने का रास्ता दे।
जो आदमी सिंहासन से नीचे वो ना ऐसे करके देखेगा, जो सिंहासन पर वो ऐसे करके थोड़ी देख पाएगा।
जनता को करते हैं। जब हमारी बात नहीं सुनेंगे तो जनता जो है अपना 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 निर्णय खुद लेगी। अपना हम हम लोग अभी चालीस चालीस हज़ार कर्मचारी है, चालीस हज़ार चालीस हज़ार कर्मचारी तो अस्सी हज़ार वोट हुआ। और अस्सी हज़ार वोट कहाँ जाएगी? जो हम लोगों के सरकार काम देगी उस पर जाएगी।
एक से हम चार पाँच परिवार हैं, अगर चालीस हज़ार कर्मचारी हैं तो दो लाख मेरा वोट DDT का है। चालीस हज़ार कर्मचारी हैं तो हमारी पत्नी है, हमारे बच्चे हैं, मेरे घर में मेरी माँ और बाप मेरे खिलाफ जाएँगे, मेरे भाई हमारे खिलाफ जाएँगे। कम से कम पूरे बिहार में बोर्ड मेरा कम से कम तीन लाख का बोर्ड होगा DDT से संबंधित। बिहार सरकार अगर हमारी मदद कर देगी, सिर्फ विभागीय मार्गदर्शन की बात है ना, उनको अपना खजाना देना है ना कुछ देना है। हमारी पैसा केंद्र सरकार पेमेंट करती है, बिहार सरकार हमें चालीस वर्ष से काम करा रही है। मेरा एक ही मांग है कि जिलाधिकारी पटना द्वारा यह कहा गया है कि DDT से संबंधित हम लोग बहुतों जिला में बहाली करें प्राथमिकता के आधार पर, मगर पटना जिला में जो भी लेटर देख रहे हैं उसमें विभागीय कोई मार्गदर्शन आप लोग का नहीं है, इसीलिए विभाग की बहाली नहीं कर। आप यादव को पकड़िए और आप प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत को वो विभागीय मार्गदर्शन दे देंगे, आपकी ज्वाइनिंग हम लोग कर देंगे। मैटर इतना ही हम लोग का है, सिर्फ विभागीय आदेश। विभागीय आदेश तेजस्वी यादव हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, उनकी हाथ की चीज़ है, उनके बाहर की बाहर की चीज़ नहीं, उनके हाथ की चीज़ है। सिर्फ विभागीय मार्गदर्शन ही तो मांगा जा रहा है। विभागीय मार्गदर्शन आप दीजिए, आपके हम कर्मचारी हैं, आप हमारे मंत्री हैं, आप मदद नहीं करेंगे तो कौन मंत्री और मदद करेगा हमें।
तो विभागीय आदेश की बात है, विभागीय आदेश सिर्फ मांग रहे हैं और सिर्फ एक मांग है जो विभागीय आदेश है और वह भी स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव जी से। और यह भी संकेत दे रहे हैं कि हमारे पास तीन लाख वोट हैं, अगर सरकार हमारे बात को नहीं संज्ञान में लेती है तो यह तीन लाख वोट जो है कहीं ना कहीं सत्ता पलटने में कामयाब होगी। ऐसे तमाम अपडेट के लिए आप Divya Nation को देखते रहे, like comment share and subscribe करना ना भूलें।